नमस्कार, मैं अमित और आप देख रहे हैं NBC24 NEWS। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं CONGRESS के वरिष्ठ नेता और सोनिया गांधी के सबसे करीबी माने जाने तारिक अनवर जी। सीधे हम इनसे जानेंगे सर, अ, फिर से CONGRESS, अ, अ, फिर से एक बार तमाम किसानों को, किसान के जो संगठन हैं, उनके जो नेता हैं, उनको बुलाया गया है बैठक के लिए, बातचीत करने के लिए। क्या लगता है कि कुछ निर्णय निकल पाएगा? एक तरफ सरकार कह रही है कि हम इस अथी को चेंज नहीं कर सकते हैं, इसमें संशोधन कर रहे हैं, लेकिन किसान कह रहे हैं कि इसको चेंज करिए।
देखिए, सरकार की नीयत तो नहीं लग रही है और मुझे ऐसा लगता है कि ये सिर्फ दिखावा है पब्लिक कंजम्पशन के लिए, जनता को ये दिखाने के लिए कि हम तो बातचीत करना चाहते हैं और सरकार बात करने के लिए गंभीर है। लेकिन ये सिर्फ एक दिखावा दिख प्रतीत होता है। अगर सचमुच अगर सरकार की नीयत सही होती तो ये पाँच हफ्ते लोगों को इस ठंडक में इस तरह से खुले आसमान के नीचे नहीं छोड़ती। लेकिन उनको कोई चिंता नहीं है, किसानों से कोई हमदर्दी नहीं है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि किसान तो अपनी बात कह चुके हैं और उनका कहना बिल्कुल सही है कि जब तक ये काले कानून वापस नहीं लिए जाएंगे, बातचीत का कोई अर्थ नहीं है, कोई मतलब नहीं।
लेकिन देखिए, ये वो कह रहे हैं और विपक्ष जो है वो उनका कहना है, BJP का कहना है कि इस पे राजनीति कर रही है, कानून में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कानून सही है, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा है, समझ नहीं पा रहे। अगर समझ जाए तो समझ जाएंगे कि कानून सही है, लेकिन विपक्ष जो है वो राजनीति कर रही है इस पर।
तो पहले तो सरकार को ये चाहिए था कि किसानों को विश्वास में लेना चाहिए था, उनको समझाना चाहिए था कि हम जो कानून ला रहे हैं ये आपके हित में है। किसान कह रहा है कि हमको ये कानून नहीं चाहिए, ये हम हमको इस कानून को हम पसंद नहीं करते हैं, वो उसको नकार रहे हैं और सरकार ज़बरदस्ती कह रही है कि नहीं, आपको ये स्वीकार करना ही पड़ेगा। ये तो अजीब सी परिस्थिति है। लोग।
नेहाल नमकीन पकौड़े, स्वाद का बादशाह। कुरकुरे और खास्ते पकौड़े मात्र पाँच रुपए में बदले अपने मुंह का जायका। बच्चों से लेकर बूढ़े तक हर किसी की पहली पसंद नेहाल नमकीन पकौड़े। नकलचों से सावधान, पैकेट पर बना शंख का फोटो देखकर ही खरीदें।
NBC 24, सच की ताकत।